हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सब देख हमारे यूट्यूब चैनल Alina reaction. जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि इब्राहिम फैमिली में रिजा रेहान रहते हैं जो कि अपनी पढ़ाई करते हैं। तो जिस तरीके से कोई भी त्यौहार आता है, रक्षाबंधन आता है, तो शोएब जिस तरीके से सबा को गिफ्ट देते हैं तो उसी तरीके से रिजा को भी समझते हैं। अगर सबा को गोल्ड गिफ्ट देते हैं तो रिजा को भी उसी तरीके से मिलता है। लेकिन अब सवाल बहुत ज़्यादा उठ रहे हैं इस बात पर और काफ़ी कमेंट भी किए जा रहे हैं कि रिजा और रेहान का भी हक बैठता है Saba ibrahim और Shoaib Ibrahim के व्लॉग पर, क्योंकि जो वो कमाई होती है तो उसमें 50% यानी कि रिजा और रेहान का है, क्योंकि सबा के व्लॉग में सबसे ज़्यादा रिजा रेहान नज़र आते हैं। तो सबा उन्हें सिर्फ थोड़े से गिफ्ट दिला देती है, थोड़े से उनके शौक पूरे कर देती है, लेकिन पूरा व्लॉग रिजा और रेहान के ऊपर ही बनाती है। तो काफ़ी वक्त से ये कमेंट आ रहे थे, तो हमने सोचा कि इस बारे में बात की जाए। तो आप जिसे जानते हैं कि चले मान लेते हैं कि रिजा और रेहान इब्राहिम फैमिली में रहते हैं, तो सबसे बड़ी बात यह है कि एक बहुत बड़ा दिल रखना चाहिए मुंबई जैसे शहर में दो दो बच्चों को रखना और उनकी अच्छी परवरिश करना, ये कोई आसान बात नहीं। अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, अच्छे से अच्छा वो पहन रहे हैं, खा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर सबा हो या शोएब कहीं भी जाते हैं तो रिजा रेहान साथ में जाते हैं। हालांकि दीपिका नहीं लेकर जाते, आपने देखा होगा काफ़ी बार, सिर्फ अगर दिखाई दिए होंगे तो कभी रेहान दीपिका के साथ, लेकिन कभी हमने रिजा को ज़्यादा नहीं देखा। लेकिन Shoaib Ibrahim हो या फिर सबा, तो रिजा रेहान ज़रूर रहते हैं। आप अगर किसी भी छोटे से छोटे रेस्टोरेंट में जाते हैं और एक इंसान अगर वहाँ खाता है तो उतना ही दूसरे इंसान का भी लगता है चार्ज। तो अब उसमें रेहान हो या रिजा हो तो वो अपने ही डिमांड से मंगाते हैं, जो उनके मन में आता है वो मंगा कर खाते हैं। अब बात क्या है, ये है कि जिस तरीके से लोगों का कहना है कि रिजा रेहान के ज़रिए सबा और शोएब पैसा कमा रहे हैं और व्लॉग इन्हीं के ऊपर बनते हैं, तो आप जो लोग इनके ऊपर सवाल उठा रहे हैं, तो कोई भी इंसान अगर पैसा कमाना चाहता है तो कोई भी गरीब बच्चों को लेकर के अपने घर में रख सकता है। काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिनकी अच्छी परवरिश नहीं होती, तो वो अपने उन्हें बच्चों को ला करके अपने घर में रख सकते हैं और इसी तरीके से वो व्लॉग बना सकते हैं उनके ज़रिए, तो कितनी अच्छी कमाई हो जाएगी। तो व्लॉग बनाना तो लोगों को लगता है ना कि आसान है, तो ऐसा करके देखें। हम आपको बताते हैं कि अगर ऐसा होता तो हर कोई बच्चों को ला करके अपने घर में रख लिया करता और फिर उनके ज़रिए व्लॉग बनाते, उन्हें दिखा दिखा करके, और फिर उनसे काफ़ी अच्छी खासी कमाई हो जाती। और गरीब परिवार को तो बस थोड़ा बहुत मिल जाए वो उसी में खुश हो जाते हैं।
काफ़ी टाइम से सबा के व्लॉग में भी ये कमेंट आ रहे हैं कि रिज़ा और रेहान का हक बनता है और सिर्फ सनी हो या सबा हो, थोड़े से चंद पैसे उनको दे देते हैं कभी त्योहार वगैरह पर, और रेस्टोरेंट में ले जाते हैं, खिला देते हैं, उन्हें खुश कर देते हैं और रिज़ा रेहान जो है वो खुश हो जाते हैं। लेकिन वो ये नहीं जानते कि सबा जो इब्राहिम फैमिली है उनके ज़रिए कितना पैसा कमा रहे हैं। देखें, रिज़ा हो या रेहान हो, इतने छोटे बच्चे भी नहीं हैं, काफ़ी समझदार हैं। रेहान इब्राहिम फैमिली में काफ़ी छोटा था उस वक्त आ गया था, जिसमें Shoaib Ibrahim ने ये बात क्लियर कही थी कि रेहान जो है वो पापा से यानी कि शोएब के पापा से काफ़ी लगाव रखता है, तो इसलिए रेहान जो है मुंबई आ गया था। उसके बाद कुछ टाइम के बाद तो ये रिज़ा आ गई, तो दोनों अच्छे से पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं। अब आप ज़रा सोचें कि अगर रिज़ा हो या रेहान हो को इब्राहिम फैमिली में प्यार नहीं मिल रहा है तो ये आ जा सकते हैं अपने मौधा, अपने माँ बाप के साथ रह सकते हैं। माँ बाप भी इतने गरीब नहीं हैं जो इनकी परवरिश नहीं कर सकते। आपने देखा होगा कि जब रेहान और रिज़ा Saba ibrahim के साथ मौधा गए थे एनिवर्सरी पर, तब रेहान ने अपनी माँ की किसी आ, मतलब खाने के बारे में किस तरह की बातें कही थी कि यानी कि अच्छा नहीं बना, तो यानी कि रेहान को मुंबई में अच्छे से अच्छा खाने को मिलता है, तो इसीलिए उसने अपनी माँ की ज़रा सी भी नहीं रखी और साफ ये बता दिया कि कुछ नहीं बता बनाया माँ ने और सिर्फ दाल गोश्त ही खिलाती रही। जबकि ये सबा की अम्मी ने ये बात कही थी कि नहीं काफ़ी अच्छा बना है और ये बाहर का खाकर आ जाता था, और क्योंकि उसे घर का खाना पसंद ही नहीं था क्योंकि इब्राहिम फैमिली के साथ रहकर उसे बाहर के खाने की आदत पड़ चुकी है। तो हमारे कहने का मतलब यही है, जो लोग आ, सवाल उठा रहे हैं शोएब और सबा के ऊपर कि 50% रिज़ा और रेहान का हक बनता है, तो हम यही कहेंगे कि जो लोग ये मानते हैं कि रिज़ा रेहान से आ, सबा हो या शोएब हो बहुत ज़्यादा पैसा कमा रहे हैं, तो वो भी जा कर के बच्चों को ला सकते हैं, गरीब बच्चे, और उनका तो और ज़्यादा सवाब भी मिलेगा और पैसा भी ज़्यादा, क्योंकि ये तो चलो रिश्तेदारों के बच्चे हो गए, लेकिन वो तो अनाथ बच्चे हो गए या फिर किसी गरीब घर के बच्चे हो गए। तो और मतलब रेहान रिज़ा कोई इतने गरीब घर के से नहीं है, अच्छे से रेहान और रिज़ा के पापा कतर में कमाते हैं। लेकिन जो गरीब घर के बच्चे जिनके घर भी नहीं है, रोड पर पड़े हैं और खाने को भी नहीं है, बीमार पड़े रहते हैं, उनके पास इलाज का पैसा नहीं है, तो वो अगर ऐसे बच्चों को ला करके अपने घर में रखें तो कितना सवाब का काम भी होगा और उनके ज़रिए व्लॉग भी बना सकते हैं। तो इसे अच्छी बात किया है। तो हम यही कहना चाहते हैं इस बारे में उन लोगों को जवाब शायद मिल गया हो जो कमेंट करते हैं कि मतलब रिज़ा रेहान का 50% हक बनता है, सबा है आ, मतलब एक व्लॉग 1.5 से 2 लाख रुपए वो आराम से कमा लेती है, तो उसमें 50% रिज़ा रेहान को मिलना चाहिए। तो हम ये कहना चाहते हैं कि रिजा रेहान इब्राहिम फैमिली में रहते हैं, अच्छी परवरिश उनकी हो रही है, वो कामयाब हो जाते हैं तो वो सबसे बड़ी बात है उनके लिए। और किसी बच्चों को रखना यानी किसी के भी तो बहुत बड़ा दिल चाहिए बच्चों को रखने के लिए, कोई नहीं रखता आजकल के ज़माने में। और आपने देखा होगा कि आजकल बच्चों की कितनी वीडियो वायरल हो रही हैं कि पेरेंट्स होते, बूढ़े माँ बाप होते, उन तक को नहीं रखते। और बूढ़े माँ बाप का तो इतना खर्च होता भी नहीं है जितना कि बच्चों का होता है, क्योंकि बच्चों की इतनी फरमाइश है, उनका पहनना ओढ़ना, क्योंकि स्कूल की पढ़ाई हो गई, फिर उनके आने वाले करियर के बारे में सोचना, उनको कोर्स कराना, बहुत ज़्यादा खर्चे हैं बाबा इस ज़माने में। और जैसे कि बूढ़ा बूढ़े माँ बाप होते हैं उनका क्या है, शौक ख़त्म हो जाते हैं, उनके पहनने का शौक नहीं होता, कुछ खाने का शौक नहीं, क्योंकि दुनिया भर की बीमारियां लग जाती हैं। डॉक्टर के पास ले गए, उनको दवाइयाँ दिला दी, बस इतना तक है। लेकिन बच्चों के साथ बहुत बड़ी बात है उनकी जिम्मेदारी भी उठाना। आजकल के ज़माने में किसी दूसरे के बच्चों की जिम्मेदारियां उठानी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। जैसे कि आ, मतलब आ, सनी के अम्मा पापा आए हुए थे मुंबई और रुखसाना आपा भी थी साथ में, तो वो जा चुके हैं। तो सबा ने अपने ब्लॉग में बताया था कि मतलब अम्मा की अचानक तबीयत ख़राब हो गई, उनके अचानक पेट में दर्द हो गया, जबकि अम्मा पापा और सभी लोग हाजी अली गए थे, जहाँ पर आपने देखा होगा कि अम्मी ने मन्नत मानी थी तो वो पूरी करने गई थी। तो उसके बाद उनको पेट में दर्द हुआ, तो सबा फिर उसके बाद कहीं गई थी। उसके बाद फिर सबा ने कहा कि अम्मा को डॉक्टर के पास भी ले जाना, उनके टेस्ट कराने हैं। तब ये कहा गया कि कैसी बहू है कि सास बीमार है और खाते पीते फिर रही, घूम रही है, ये नहीं कि सास का ख्याल रखे। तो सबा ने ये बात कही थी कि हमने अम्मा को इसलिए नहीं भेजा है, उनका टिकट जो था वो कैंसिल कराया ताकि आगे चलकर मतलब मौधा जाकर उनकी कोई ज़्यादा परेशानी ना हो उनको, तो इसलिए हमने उन्हें रोक लिया है। अगर टेस्ट कराए हैं तो अगर उसमें सही रिपोर्ट्स आ गई तो हम अम्मा को भेज देंगे, वरना अगर कुछ भी प्रॉब्लम हुई तो हम नहीं भेजेंगे। यहाँ तक कि सबा ने रुखसाना आपा के भी के भी चेकअप कराए, जिसमें सबा ने ये कहा था कि रुखसाना आपा को भी काफ़ी प्रॉब्लम आई है।
ये बात सभी को मालूम है कि सनी के जो अम्मा पापा है वो मौधा में रहते हैं और ज़्यादातर आप ये भी जानते होंगे कि जो गांव में रहने वाले लोग होते हैं उन्हें ज़्यादातर गांव में ही रहना पसंद है। अब जिस तरीके से अम्मा और पापा जाने के लिए बोल रहे हैं, अगर रुकना चाहें तो उनका घर है, वो रुक सकते हैं, हक के साथ रुक सकते हैं, तो उसमें कुछ भी सबा नहीं कर सकती, सनी नहीं कर सकते, तो वो रुक सकते हैं। लेकिन जो जिम्मेदारी है मौधा के मतलब गांव के लोग हैं, तो उनका खेती किसानी का काम है, जिसमें सबा सनी ने काफ़ी बार अपने खेत भी दिखाए हैं। और आपने और सनी ने मौधा में अपना काम भी स्टार्ट किया है। जैसे कि आपने देखा होगा कि सनी ने कहा था कि मुर्गी फार्म खोल रहे हैं, तो उसमें भी उसकी भी देखभाल करनी है। बाहर के लोग इतना नहीं देखभाल करते जितने कि अपने घर के कर लेते हैं, तो पापा को वहाँ जाकर भी जिम्मेदारी उठानी है। तो अब जिस तरीके से अम्मा पापा वहाँ संभालेंगे और मुंबई में सबा सनी है, तो अगर हम द्वारा यही मानना है कि देखिए सिर्फ एक अम्मा पापा हैं, सबा सन्नी को ज़्यादातर अम्मा पापा को अपने साथ ही रखना चाहिए। रही बात ये कि भाई मौधा में अगर उन्होंने काम स्टार्ट किया है तो वो अपना किसी के साथ अगर पार्टनरशिप की है तो वो उन पर सौंप दे, अपना फिफ्टी परसेंट अपना ले लें और वहाँ पर देखभाल करने के लिए किसी को छोड़ दें। अब ये है कि देखिए इस उम्र में क्योंकि एक ही बेटा है सनी और माँ बाप का साथ में रहना ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि माँ बाप के रहने से घर में काफ़ी दुआएं मिलती हैं और बरकतें होती हैं। हम पहले भी बता चुके हैं कि काफ़ी रौनक भी रहती है। बड़ों से जिस घर में बड़े नहीं होते उस घर में रौनक नहीं होती। और सबा के आ, मतलब मम्मी अम्मी पापा भी वहीं रहते हैं साथ में। हालांकि पापा और शुएब दीपिका के घर में रहते हैं और अम्मी अलग, लेकिन रहते तो एक ही बिल्डिंग में है। तो अब अम्मा पापा जा चुके हैं मौधा, बहुत जल्द वो आ जाएंगे, क्योंकि एक बार अम्मा कह भी रही थी कि जब सबा ने कहा कि अम्मा पापा जा रहे हैं मैं तो रोक रही हूँ, तब अम्मा कहती है कि जब तुम बुलाओगे तब हम आ जाएंगे। तो यानी कि अम्मा है इरादा अम्मा का कि वो रुक सकती हैं मुंबई में। तो अब यही है कि अगर अब वो अम्मा पापा को मुंबई बुलाएं तो वो हमेशा के लिए बुलाएं, कभी कभी चले गए मौधा। छोटा सा परिवार है, ये परिवार साथ रहे तो अच्छा है। अब जैसे कि सनी जो है बहुत ज़्यादा बिजी रहने लगे हैं, सबा के लिए वक्त नहीं है। सबा बार बार फ़ोन करके सनी को बोलती रहती है, ऐसा क्या काम पड़ जाता है सबा को बार बार फ़ोन करना। तो सबा को नहीं करने चाहिए इतने फ़ोन, क्योंकि अच्छा भी नहीं लगता, क्योंकि कस्टमर वगैरह रहते हैं, स्टाफ रहता है, तो वो लोग क्या सोचेंगे अरे इसकी बीवी से रहा नहीं जा रहा है, बार बार फ़ोन करती है, इतना वक्त हो गया घर में ही पड़े पड़े सनी को अब काम धंधा करने लगा है तो फ़ोन कर करके। तो सनी ने कहा है कि मैं अब एक रूटीन बनाऊंगा ताकि मैं एक हफ्ते में एक दिन सबा के लिए रख सकूं। काफ़ी ऐसे हमने आदमी देखे हैं जो एक एक घंटा भी अपने बीवी बच्चों को नहीं दे पाते, काम में इतना ज़्यादा बिजी रहते हैं। तो सबा को ये भी समझना चाहिए कि अब सन्नी को अगर वो कामयाब करना चाहती है तो उसे काम करने दे, फ़ोन करके परेशान नहीं करे। तो ये सबा की हरकत सही नहीं है। वो भी तो लोग होते हैं जो शादी के कुछ ही दिनों के बाद बाहर चले जाते हैं, जो आउट ऑफ कंट्री में काम करने के लिए जाते हैं, तो अपने बीवी बच्चों को छोड़कर चले जाते हैं, वो भी तो ज़िंदगी गुजारती हैं वो औरतें। तो सबको सब्र करना चाहिए, हिम्मत करनी चाहिए, हौसला रखना चाहिए। ये नहीं कि इतना उतावलापन अच्छा नहीं लगता। इससे क्या होता है कि फिर मतलब ट्रोल होती हैं सबा कि बच्चों वाली हरकतें, ये बचकाना हरकतें कब छोड़ेगी सबा। और अपने भाई भाभी को देखें ज़रा, जब शुएब झलक दिखला जा पर काम कर रहे थे तो उस वक्त शुएब को बिल्कुल भी वक्त नहीं मिलता था, सुबह ही जाते थे और रात में न जाने कितनी देर देर तक वो आते थे घर में। तो सबा को देखना चाहिए कि मतलब समझनी चाहिए स्थिति को कि आखिर क्या है। और इसीलिए बच, बच्चों वाली हरकतें करती है सबा तो लोग पकड़ लेते हैं कि आखिर कब बड़ी होगी, कोई बच्ची तो नहीं है, करीब चौबीस पच्चीस साल की हो चुकी है।
अब आपसे इजाज़त चाहते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।